पूरा हफ्ता जमने आपको सुबह सुबह आके जगाने और उससे पहले मुझे खुद जागना है, सबसे बड़ी बात यह है, कि आपको जगाने से बिले जब खुद जागना हो तो यह सबसे मुश्किल काम है तो आज आप मैं आज की रीसर्च आपको से शेयो करती चानूँ, आज 8th of September है और यह है Literacy Day, World Literacy Day यानि के खुद की का आलमी दिन Basically, इस दिन को बनाने का मकसद यह है कि किसी भी मुल्की तरकी का इनिसार जो होता है, वहां के पड़े लिखे अफराद पर होता है और definitely कि जब तक माश्रा या एक सोसाइटी या एक मुल्क के लोग पड़े लिखे नहीं होंगे, उनकी जो ओवराल साइट अप है वो भी बेतर नहीं हो सकता और हमारे हाँ, unfortunately, जो education है, वो किसी तरह पर पर प्रायोर्टी नहीं है को स्टार्टिस्टिक्स भी मैं आपके साथ भी शेयर करूँगी, लेकिन उसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जनाब ये मनाया जाता है यूनेस्को की जानब से निवेंबर 65 में, 1965 में मनाने का इसको तहिया किया गया था और ये दिन पहनी मरतबा, 1966 में मनाया गया, इसका परपस ये था कि खानदे की केमेर, यानि के लिट्रसी की एहमियत पर बात की जाए, उसके एकडमाद पर बात की जाए, और इसके फवायत पर बात की जाए अब बन्यादी हकोग में बच्चे का, हर बच्चे का बन्यादी हकोग होता है कि वो अच्छी एजुकेशन हासल करें और ये डेफिनेटल एक गार्मिन्ट की जिम्यतारी होती है कि वो अपने रहने, अपनी सुसाइटी है, अपने लोगों के जो लिट्रसी है, उसको फरोग दिने में हमके दार अदा करें लेकिन हमारे हाँ कई साल गुजर गें अभी तक हम इसी कश्मा-कष्मे मब्तला है कि हमें कौनसी जबान मिलाने हैं, हमें कौन सा जो एजुकेशन सिस्टम है, उसको नाफिस करना है, हम अभी इसी कश्मा-कष्मा कश का शिकार है और इसी वज़ा से हमारे जो लेटरिसी रेट है वो दिन बर दिन कुछ अजीब से तरीका से तरीका से तरीका कुछ मैं आपके साथ स्टाटिसिक भी शेयर करूँ करूँ कर जनाब अगर बात की जाए तो प्राइमरी तालीम से महरूम बच्चों की तादात के हवाले से इंटरडाशनल लेवल पर नाइजेरिया जो है वो सरे फेरिस तरह जो है जहर छे करोड़ बच्चे स्कूल जाने से महरूम है पांच करोड़ पचास लाग के साथ पाकिस्तान दुनिया में दूसरे नंबर पर है और जबके एथोपिया तीसरे भारत चोथे और फिल्पाइन जो है वो पांच वे नंबर पर है यानिके हम अगर अब भी हम वो कहते हैं सेंसिस होते नहीं है अभी हमें प्रॉपर ली उस चीज के पाक्स और फिगर भी नहीं पता तो अगर अगर हम दुबारा से मर्दम शुमारी का एक वो कॉंसेप लाएंगे अभी चुँके अब हु सब्सक्राइब के अभी हम अपने बच्चों का एजुकेशन दे तो 8 सप्तेम्बर वर्ल लिट्रसी डे मना जाते है दुनिया भर में ताके सवाले से लोगों को अवेर्निस दी जाया और यह बताया जाए कि एक मौशरे के पड़े लिखे होने में उसका अब जो एक इस पर्चों को खिराजे ती सिंब पेश किया और 7 सप्तेम्बर पाक फजाया का दिन था और आज एक सब्सegal में आर्में प्सक्वों क framework नाइन तो इनकी मिए gelecekнь में गिर्दिन 1965 की जम की बात करें तो पाक बहिया ने भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया जिस तरह से इंडियों को इनों ने नुकसान पहुंचाया उसकी वाकई मिसाल नहीं मिलती बेशक पाक जो नेवी पाकिसान है उसकी बैरी रदूत जो है समंदरी और साहिली मफादाद की डिफिनिली वह महाफ़ित होती है और इसकी बात की जाय है तो ये पाकिस्तान की 1040 किलो मीटर यानि के 650 मील साहली पट्टी के साथ बहरिया अरब और बहीरा अरब और रहम शहरी बंदर गाउन फॉजी अडो के दिफार की जिमेदार है पाकिस्तान नेवी 1947 में पाकिस्तान की अजादी के बाद जो है पाक नेवी पाक बहरिया जो है ये वजूद में आई और इसके बाद ये जो 1965 की जंग है इसमें इनका बहुत ही जबर्दस रोल रहा और जो लड़ाई का जो भी पाक फजाईगा को जहां भी मुश्किलात पेश आई महाँ पाक ब किया तो जना आज का दिन पाक बहरिया के नाम और जिस तरह से 6th, 7th and 8th September हम अपनी तमाम तर आम पोर्स को चिब्यूट पेश करेंगे तो आज हम पाक बहरिया को चिब्यूट पेश करेंगे तो ये थी हमारी आज की रीसरॉस निस जो हमने आपके साँ शेयर की मारे पस एक बड़ी खुबसूरत सी महमान मौझूद है बाए प्रोफिशन तो एक लॉयर है मोटिवेशनल स्पीकर भी है और इसके साथ साथ बहुत ही प्यारी और अच्छे दिल की खातूम नी है और आज हम चुग्यं से जो बात करने वाले वह स्पाइनल कॉट इंजूरी के हाले से क करना कैसे आज सबसे पहले तो यह बता है सुबहर वर था था मुश्किल था मुश्किल था Just ne दूशियो मुश्किल नीच वर्गाना कंदे उर्ड जा वेसा women जाने तो अग्जीं टुक्रम हनुने बात कि सब्सक्रां के हालसा इब और से जज तके को क्यuls 10 क्योंकि Spinal Cord Injury इतनी एक मेजर एक चीज है बच सामाओ इतनी अवेरनेस उसकी नहीं थी तो इन लोगों ने एक मन स्पेसिफाय किया था जिसमें अवेरनेस होती है जिसके लिए वो डिनेशन करते हैं जो इन लोगों की सपोर्ट करें तो आप भी इसका शिकारी कैसे थोड़ा बचाहेंगे वियो से शेयर करें ताके जिसने आपको मोटिवेट किया कि आप भी सबीनेस का हिसा बने जी मैं मैंने अब हिंद्यार याफ अमेरिकल कॉलेज जोइन किया था तो हम मोटर वेपे स्लाम बाज रहे था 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 तो पिंडी बच्टिया के करीब हमारा एकसिडेंट हुआ तो उसकी वज़ा से मेरी इस्पाइनल इंजिरी है तो अमीन जब मेरा एकसिड अब शवाग मेरी मेरी कई डेथ हो या इस कार एकसिडेंट में एकसिडेंट में तो इनिशली मुझे तो खुद्ध बढ़ पता है नीता मुझे तो यह भी चुरूर मैं नहीं पता था मिस अपिस अथ हुआ क्या है तो फिर एवेंचुली यह हुआ और फिर चो डील की और उस ओर्डीन से हम इतने सालों से गुसरे सब कुछ तो में लिए तो अभी सिप्टेंबर एक बहुत एक मीनिफुल मन्थ रहता है क्योंकि मुझे भी नहीं जिस नापता था भी मैं अपने अपको बड़ा एक अवेयर और एक यूनो बड़ा हम समझते हैं मैं खुद सब्सक्राइब इस इंजिरी के बारे में जितने लोग बोले और पता लगे ताक पियर सपोर्ट शुरू है क्योंकि स्पाइनल इंजिरी एक ऐसी इंजिरी है क्योंकि नर्व इस सिस्टम आपका अफेक्ट करती है तो पूरी बॉड़ी आपकी एफेक्ट होती है और जो और कुई दो इंजिरी इस चाहे वो एक लेवल की उऊ वो एक जैसी नहीं होती हर एक की बॉड़ी डिफरेंट तरह रिस्पॉंट करती है दोगे लिवेटें कि पोगी सीघ्टा नोगायियन कोई जादा भी। तो नोगोज दुनिया कोई डॉक्टर भी नहीं कर सकता है। स्सक्राइड कर दोड़ेगा सकते हैं। यह झालत है , यह जा दौड़ी का राणी यह जा सुझाते है कि इस तरह का लाइफ स्टाइल हो जाता है आपको किस तरह से मैनेज करना है वह सारा को चाहिए पिल्कुल क्यूंकि लाइफ खतम नहीं होती न वो तो अल्ला के हाथ में होती है सिंदगी देने वाल व्हाला वो यह है तो मगर हम लोगों ने जिडétais गुदान रहे घुजानदी और एक ओषऔर नहीं है तो फिर हम पर आता है और Sanna आपको देखके बिलकुल नहीं लग सकता बिलकुल लाइवी आप Sanna का मैं तो खैर Sanna के साथ मेरी अच्छी इंटराक्शन है Sanna आप माशा आला बहुत लाइवी रहती है मोटिवेटेड़ रहती है इसका रास क्या है यह जी आप पाली जी मेरा इसमें कुछ कमाल थे लोका है मेरे घर में डिप्रेस होना या लोग फील करने की जॉआज़त नहीं होती अचा अ कर शुरू शुरू अब तो खैर में भी काफी बड़ाँ आप बड़ाँ साहँ है एक सब्सक्रित के लिए उचाँ गूरू कोसी चुप आने के लिए दाए तर दाए और लाना से आगार लोगी आज़ांगी नाष्टा कारण लोगी अचा ठीक है सब्सक्राइब करें तो इसके साथ साथ राम्स जो अमूमन पॉब्लिक प्लेसिस पर नहीं होते हम अकसर देखते हैं कि जो लोग बीलचेर उपर इस तरह से उनको कोई इसू होता है तो उनके लिए बड़ी प्रब्लमाटिक होती है चीजे और इसके अभी आप मुरे साथ शे है अब let's move on तो पहला step क्या होता है कि आप दुनिया में बाइर निकलो लोगों को मिलो मगर जब एक access ही आपको deny हो जाए आप एक building में एक restaurant में एक office में जा ही ना सको तो आपकी life चुरू कैसे हो एक ramp होना तो सबसे basic है किसी को भी अपनी life में को जीने के लिए सो जब मैंने मुझे शुरू में बहुत problems वड़ती थी में मगर मैं चेर मेरी थोड़ी light weight है तो मुझे lift कर लेते थे एक दिन में कहीं गई भी और वो किसी waiter से मेरा हाथ slip होने लगा उसका हाथ slip हुआ और मैं टेड़ी होगी मुझे लगा अभी में गेर जाओगी उसके मुझे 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 रेलाइज हुआ कि मैं भी बड़ी गिल्टी हूँ मुझे भी आवाज यह बहुत पहले उठानी चाहिए चलो छब भी उठाए तो फिर मैंने थोछी सी रिसर्च की एक लॉयर के थ्रूम हमने पता किया सारा लौ फ्रेमवर्क है अब भी आवाज है एक राम उसका ग्रेडियंट भी उन्होंने स्पेसिफाइ किया है किस हाइट पे होना चाहिए कितना चोड़ा होना चाहिए और एक डिसेबल टोइलेट भी हार नॉम्मिलिक और कमर्शल भी कहीं भी नहीं होता अग्यू विश्य वेश्ट ओफ लग कि आप इसी तरह से लोगों को वेइनिस देती में और इसी तरह से मोटिवेटिव नहीं तांके आपको देखर बहाँ चाहले लोग अवह उप मुझाए अभी हमारे से तौर भी वहमान आएंगे ये लेकिन एक ब्रेक के बाद आप देखते रहें जागल हॉर